नमस्कार दोस्तो मेरा नाम चहत्र पार सिंग और आप देख रहे हैं अपना यूट्यूब केमेर आप चहत्र और किसान भाई यू अगर आप चैनल पहली बारा थो चैनल को लाइक करें सब्सक्राइब करें और कमेंड करें तो दोस्तों यह जो वीडियो बनाया गया है यह ज इससे नुकसान बहुत ज्यादा होता है और किसान भाई भाई बहुत सारी मिर्च जो लगाई आपने हरीवाली उसमें आपका जो मिर्च में गुमना ना आये और कैसे करके आप अधिक पैदावार लें तो इसके लिए आपको काफी मिनद करनी पड़ जाती है और कई बार स्प्रे करना पड़ता है तो इस सब चीज से छुटका रपाने के लिए वीडियो बनाए गया है किसान भाई अच्छी लागार लगा कर खेत त्यार कर लेते हैं जिसके कारण उनमें असल नुक्सान हो जाता है तो किसान का बहुत ज्यादा नुक्सान का घाटा हो जाता है इसको अधित पैदावार कैसे लें और कैसी करके गुमना खेत में ना आए तो उस चीज में बताया गया है तो आप ये हरी वाली मेर्च में काले गुमना का फोटो देख रहे हैं ये वीडियो इसमें काले गुमना ने बिलकुल अटैक कर रखा है जिस कान किसान भाई बहुत परिसान थे तो मुझे फोन करकर परसनिली बुलाया था उन्हें और मैं इनका खेते रुजिट करने आया था तो मैंने इनको बताया तो ये हालत जो देखी थी मैंने इसके लिए मैंने इनको बताया कि इसमें दो-तीन बार इस्प्री करना रहेगा इनका जिसके बाद इनका ये जो पैदा है पौदा है वो अच्छे तरीका से ठीक हो जाएगा और कुछ ही इनकी खेत में उपर वाले गुमने के भी हैं और जो किसान भाई ये हमारे बहुत परिशान हो चुके थे और मैंने इनको सल्यूशन बताया है पुरी जानकारी इस वीडियो में बताई गई है आपको दोस्तों और इनके थोड़ी बहुत सिम्ला मिर्च गाड़ी थी सिम्ला मिर्च पे हैं तो सिम्ला मिर्च अगे जो पौधे हैं इस तरिका से हो चुके हैं सिम्ला मेर्च में गुमने का बहुत जादा आटना आच चुका है तो इस सबस्व क्याव से बचने के लिए ये वीडियो बनाय गया है और किसान भाईउ अगर आपने भी सिवला मिर्च गाड़ी है तो वीडियो पूरा देखें अगर इसके अलाबा आपको कोई जानकारी और चाहिएगा तो मेरे नंबर डिस्पले पर आपको दिस्ता होगा बिलाइट की समस्य रहेगे इसके लिए हमने दूसरा इसके लिए वीडियो बनाया है तो वो वीडियो डिस्क्रिप्ट में आपको मिल जाएगा वहां से आप दही सकते हैं नमस्कार तो में चाहिए वहां और आपको मिलवाते हैं अपको पूरी जानकारी दें में तो में में टापिक हमारा है कि मिर्च में आने वाली समस्य रोग त्था उनकी रोगताप के बारे में आज हम बात करने। तो मिर्च की बात करें, तो मिर्च में हमारे सबसे बड़ी समस्या हैं आती हैं, पहला आपका वायरस हो गया, एफिड हो गया, जैसे हो गया, थ्रिप्स हो गया, ठीक है, बाकी आपका मिर्च में डाइबैक हो गया, जो उपर से पौदा नीचे की तरफ गलता है, डंपिंग सबसे बड़ा कारण रहता है मिर्चों में जो बाइरस आता है एक तो हमारा जो पौदे फ्रिप्स की अगजाता है यानि की इसमें किया होता है मैं आसानी से पैंचान सकते हैं घ्थैकर हो घ्रिच एक को पंढ़ घ्रिच जब बड़ा है उ 트ाइघ से प्रेंबोर तो च्छानते है एक इसमें करत रहता है हमारा Сам оно लिए यह बात करते हैं इसे पॉर जानते बादते काम करता है और यह बाइरस मुटता हवा से भी फैलता है हमारे हातों के थुरू भी जब हम रोग रस्थ पौदे से पौदे को छूदते हैं तो यह पौदा की तरफ फैलने लगता है तो इससे रोगने का क्या है एक तो में सबसे वड़ी बात कहूंगा कि जो रोग रस्थ आपका जो वायरस वाली समस्या वह नहीं बढ़ेगी यह तो रहा में आपका वायरस के लिए बात करें दूसरा आपका इसमें क्या है आपकी समस्या आती है कि सहाब डंपिंग ओफ आ रहा है उपर से पौदा नीचे की तरफ गल्ला है तो इसमें क्या होता है जब मौसम के लिए मुक्ता कोई स्पेसle डवा नहीं मनगे नऄ जो किसानवाई काती है कि यूय लगा वह लगा तो इसके लिए बाइए की वाइट के लिए हो गया आपका माइट के लिए हो गया उसमें आप क्या है नाम से वाइट को भी कंट्र Border and Muslims control करें को भी कո किया रहता है यह किसान्वाई यह खेतों यूज कर सकते उस दोस्थ की बात करें तो दो आमल पर लीटर के हिसाब से आप मिर्च में स्प्रेय कर सकते हैं साथ में अगर आप डालना चाहते हो तो आप फंजी साइड भी इसके साथ में यूज कर सकते हैं दूसरा आपका और कोई समस्तर में आप ठिर्फ के लिए ऑप किसी भी कंपनी का 5% पर आता है वो यूज कर सकते हो दूसरा आपका डाइनासवर नाम से आजा है जिसमें टोल फेंट पे राइड होता है भारत कंपनी का आता है जो आपका त्रप्स पे बढ़िया काम करता है यह थिर्प के साथ इंडोफिल का आता है दम्मू नाम से वह आपका भाइड फ्लाई माइट इन पर अच्छा काम करता है और इसके लिए आप अमीडा भी यूज कर सकते हो 70% वाला साथ ही आप असीटा हो गया इनका और आपको यह मिलेगा सजंटा का पेगासस नाम से इनका भी आप यूज कर सक करें मैटी साइड तो आपका ओबरान हो गया आ ड़ेकर आपका इंडोफिल का मिल जाएगा सीजमाइड और भारत कंपनी का तो निश्वरान नाम से आता है जो मिटी साहिड है बड़िया दबाईया है बड़िया रिस्पॉंस मिलेगा आपको जब आप इने लगाऊगे ले सही समय पे आप दबा को लागा हुए तब ही आपको benefit मिले रोग आने के बाद आप लगाते तो आपको बैसा response ना मिले यही कहूंगा कि आप सही देख रेक करोगे सही खेर्की करोगे तो आपका ठीकी अच्छा रनेगा अगर इसके अलाबा आपको कोई जानकारी और चाहिएगा तो मेरे नंबर डिस्प्लेइप आपको दिफ्ता होगा आप बहां पर मुझे संपर कर सकते हैं और अधिक जानकारी के लिए फौन भी कर सकते मुझे वाट्सआप पे आप फूटू भेज के बीमारी की समस्या भी द स्क्रिप्ट में आप तो मिल जागा वहां से आप दे सकते हैं नमस्कार चेहिए